Hello everyone, this is Neha, welcome back to the channel. Hope you all are doing great. तो बच्चा हमारी लास्ट क्लास के अंदर हम लोगों ने करा था बीएसटी का chapter number four planning complete. अब आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं हमारा chapter number five organising. Plus जितने भी नोट्स मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ ये सारे नोट्स मैंने आपकी एनसीईआरटी से बनाए हैं, तो आप आराम से टेंशन फ्री होके इन नोट्स को फॉलो कर सकते हो। अच्छा एक चीज और देखो, कुछ स्कूल्स के अंदर एनसीईआरटी चलती है, कुछ स्कूल्स के अंदर पूनम गांधी चलती है। तो अगर आप पूनम गांधी फॉलो कर रहे हो तो आप मेरी लास्ट ईयर वाली प्लेलिस्ट फॉलो कर सकते हो, सिलेबस हमारा सेम है। लास्ट ईयर मैंने पूनम गांधी से डिटेल्ड वन शॉट्स अपलोड करे थे, आप वो प्लेलिस्ट फॉलो कर सकते हो। अगर आपके स्कूल के अंदर एनसीईआरटी चल रही है then this playlist is for you. बाकी मेरा पर्सनल सजेशन ये है, आप बीएसटी कहीं से भी पढ़ो, एक बार एनसीईआरटी रीड करना बहुत ज़रूरी है केस स्टडीज़ के लिए। तो अगर आप ये प्लेलिस्ट फॉलो कर रहे हो, ऑलरेडी नोट्स आपके एनसीईआरटी से हैं, तो आपको अलग से एनसीईआरटी रीड करने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, ठीक है। तो अभी हम लोग शुरू करते हैं हमारा चैप्टर नंबर फाइव Organising. और अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगती है तो प्लीज़ इन वीडियोस को इन वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर करना। शुरू करते हैं फटाफट से। तो देखो, सबसे पहले बात करते हैं कि Organising होता क्या है। हमें पता है मैनेजमेंट के पांच फंक्शंस होते हैं, planning, organising, staffing, directing and controlling. Management का पहला फंक्शन हम लोगों ने पढ़ा प्लानिंग। प्लानिंग के अंदर जो मैनेजर्स है वो क्या करते हैं, प्लान बनाते हैं। वो एडवांस में डिसाइड करते हैं कि हमें क्या करना है फ्यूचर में, कैसे करना है, कब करना है, कौन सा काम किससे करवाना है। तो जो प्लानिंग है वो पूरी की पूरी क्या है, मेंटल एक्सरसाइज है। यानी कि सिर्फ प्लान हो रहा है, सारी चीजें दिमाग में डिसाइड करी जा रही हैं, एक्चुअली काम नहीं हो रहा। अब हमें क्या करना है, इस प्लान को इंप्लीमेंट करना है, हमें एक्चुअली काम स्टार्ट करना है। तो उसके लिए सेकंड स्टेप आता है Organising. Organising का सिंपल सा मतलब है सारे के सारे रिसोर्सेज को अरेंज करना। रिसोर्सेज से मेरा मतलब है ह्यूमन रिसोर्सेज यानी कि एम्प्लॉयज, फिजिकल रिसोर्सेज मतलब हमारी मशीनरी वगैरह, और फाइनेंशियल रिसोर्सेज यानी कि पैसा। सारे के सारे रिसोर्सेज को अरेंज करना, सारे के सारे रिसोर्सेज को ऑर्गेनाइज करना, साथ में आइडेंटिफाई करना कि यार हमें क्या काम करना है। जैसे अगर मैं स्कूल की बात करूं तो स्कूल ने आइडेंटिफाई करा कि हमारा काम है पढ़ाना। अब जो पूरा का पूरा काम है वो काम हम एक बंदे से तो नहीं करवा सकते, एक बंदे पे बहुत ज्यादा बर्डन आ जाएगा, एक बंदा सारा काम कर भी नहीं सकता। तो उस काम को हम छोटे छोटे से टास्क, छोटी छोटी सी जॉब्स में डिवाइड कर देते हैं। हर बंदे से हम अलग अलग काम करवाते हैं। उसके बाद में हम डिपार्टमेंट्स बनाते हैं, जैसे प्रोडक्शन से रिलेटेड सारा काम एक डिपार्टमेंट में गया, that is production department. Sales से रिलेटेड सारा काम एक डिपार्टमेंट में गया, सेल्स डिपार्टमेंट। मार्केटिंग से रिलेटेड सारा काम मार्केटिंग डिपार्टमेंट। तो इस तरह से काम को आइडेंटिफाई करना, फिर उस काम को डिवाइड करना, सेम तरह के काम को एक डिपार्टमेंट में डाल देना, डिपार्टमेंट्स वगैरह बनाना, ये सब किसके अंदर आता है, Organising के अंदर। चमका।
तो organising can be defined as a process that initiates implementation of plans. Organising वो प्रोसेस है जहां से ये जो प्लान्स बनाए थे इन प्लान्स का इंप्लीमेंटेशन स्टार्ट होता है, यानी कि हम इन प्लान्स को लागू करने लगते हैं by clarifying jobs and working relationships. इसका मतलब है हर पर्सन को बताना कि भाई तुझे क्या काम करना है और वर्किंग रिलेशनशिप्स भी सेटअप करना। अब वर्किंग रिलेशनशिप का मतलब क्या है, मैंने कहा ये बॉस है। देखो बॉस को हम लोग क्या बोलते हैं, बॉस को हम सुपीरियर बोलते हैं। बॉस को बोला जाता है सुपीरियर और बॉस के अंडर जो काम करता है उसे बोला जाता है सबॉर्डिनेट। तो हमें पता है ये जो सुपीरियर है वो सबॉर्डिनेट को क्या करेगा, ऑर्डर्स देगा, और सबॉर्डिनेट किसे रिपोर्ट करेगा, बॉस को रिपोर्ट करेगा, उसके ऑर्डर्स फॉलो करेगा। तो इस तरह से वर्किंग रिलेशनशिप्स के बारे में बताना and effectively deploying resources for attainment of identified and desired goals, और सही से सारे के सारे resources, human resources, financial resources, physical resources को अरेंज करना ताकि प्लानिंग के अंदर हम लोगों ने जो गोल सेट करे थे हम उन गोल्स को अचीव कर सके। यही क्या है, Organising. चमका अच्छे से। एक डेफिनेशन और है, organising can be defined as identifying and grouping different activities. वही है, काम को आइडेंटिफाई करना, उसके बाद में उस काम को अलग-अलग जॉब्स में डिवाइड कर देना, सेम तरह की जॉब्स को एक डिपार्टमेंट में डाल देना, सारे के सारे फिजिकल, फाइनेंशियल और ह्यूमन रिसोर्सेज को इकट्ठा करना, इनके बीच में प्रोडक्टिव रिलेशन सेटअप करना ताकि हम ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव कर सके। यही क्या है, Organising. क्लियर हो गया अच्छे से। आगे देखो बात करते हैं steps in the process of organising. जिस तरह से हम लोगों ने प्लानिंग के स्टेप्स फॉलो करे थे, प्लानिंग के स्टेप्स पढ़े थे, उसी तरह से Organising Process के अंदर भी कुछ स्टेप्स हमें फॉलो करने पड़ते हैं। चार स्टेप्स हमारे पास में है, एक बार यहाँ पर एक्सप्लेन करती हूँ, साथ साथ में याद करो, मुझे कमेंट्स में लिख दो, then detail में डिस्कस करेंगे। देखो सबसे पहला काम क्या है, Identification and division of work. यानी कि सबसे पहले तो आइडेंटिफाई करना कि क्या काम करना है, हमारा काम क्या है, और आइडेंटिफाई कर लिया, उसके बाद में उस काम को क्या कर देना, डिवाइड कर देना। फॉर एग्जाम्पल क्या करना है, मान लो घर के अंदर शादी है, ये तो हम लोगों ने काम को आइडेंटिफाई करा, अब उस काम को डिवाइड कर देना। फॉर एग्जाम्पल भाई मेन्यू क्या होगा, ये काम हम एक बंदे को देंगे, भाई आपको डिसाइड करना है, मेन्यू वाला सारा काम आप देख लो। जगह से रिलेटेड, वेन्यू से रिलेटेड काम एक जने को दे दिया। फॉर एग्जाम्पल रिंग लेकर आनी है या फिर वरमाला लेकर आनी है, इंग्लिश में लिखते हैं गार्लैंड, ये काम हम लोगों ने एक बंदे को दे दिया। होटल वगैरह अरेंज करना गेस्ट के लिए, ये काम हम लोगों ने एक बंदे को दे दिया। तो हम लोगों ने सबसे पहले क्या करा, काम को आइडेंटिफाई करा, उसके बाद में उस काम को हम क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं। जैसे स्कूल का काम है पढ़ाना, उस काम को डिवाइड कर दिया, इको पढ़ाना अलग काम है, बीएसटी पढ़ाना अलग काम है, अकाउंट्स पढ़ाना अलग काम है, इंग्लिश पढ़ाना अलग काम है, काम को डिवाइड कर दिया।
नेक्स्ट स्टेप आता है हमारे पास में डिपार्टमेंटलाइजेशन। अब हम क्या करते हैं, जो सेम काम होता है उस सेम काम को, यानी कि जो सेम काम है उसका हम लोगों ने एक ग्रुप बना दिया, सेम काम को हम एक अलग डिपार्टमेंट में डाल देते हैं। फॉर एग्जाम्पल प्रोडक्शन से रिलेटेड सारा का सारा काम कौन से डिपार्टमेंट में जाएगा, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के अंदर। मान लो फर्नीचर का बिजनेस है तो प्रोडक्शन से रिलेटेड जितना भी काम है वो गया प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के अंदर। सेल्स से रिलेटेड जितना भी काम है वो गया सेल्स डिपार्टमेंट के अंदर। रॉ मटेरियल वगैरह परचेज करना है तो परचेजेस से रिलेटेड जितना भी काम है वो गया परचेज डिपार्टमेंट के अंदर। तो इस तरह से हम सेम काम को एक ग्रुप के अंदर डिवाइड कर देते हैं, एक ग्रुप में डाल देते हैं, अलग से डिपार्टमेंट बना देते हैं। इसे बोला जाता है डिपार्टमेंटलाइजेशन। थर्ड आता है असाइनमेंट ऑफ ड्यूटीज। अब हमें पता है ये ये काम करना है, मेन्यू देखना है, वेन्यू देखना है, रिंग लेकर आनी है, होटल से रिलेटेड सारा काम देखना है। अब हम लोगों ने डिपार्टमेंट्स भी बना लिए, डिपार्टमेंट में बहुत सारे एम्प्लॉयज़ भी हैं। हर एम्प्लॉय को अलग-अलग काम सौंपना यानी कि ड्यूटीज असाइन करना। हम देखेंगे बंदे की क्वालिफिकेशन क्या है, बंदे को किस चीज़ का एक्सपीरियंस है, बंदे की स्किल्स क्या-क्या है, उसके अकॉर्डिंग हम उसे क्या करते हैं, हम उसे ड्यूटीज असाइन करते हैं कि तुझे ये काम करना है। और लास्ट आता है establishing reporting and establishing authority and reporting relationship. अब देखो, अगर हम लोगों ने बंदे को काम दिया है, बंदे को ड्यूटी दी है, ड्यूटी को हम लोग क्या बोलते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो अगर हम लोगों ने बंदे को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है यानी कि कोई काम सौंपा है, तो उसे हम डिसीजन लेने की पावर भी देंगे और उस डिसीजन लेने की पावर को क्या बोला जाता है, अथॉरिटी। दोबारा बताती हूँ, अगर हम लोगों ने बंदे को काम दिया है, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है, तो हम उसे उतनी पावर भी देंगे कि वो अपने लेवल पर डिसीजंस ले सके। इस पावर को बोला जाता है अथॉरिटी। अब ऑब्वियस सी बात है, जिसके पास में अथॉरिटी ज़्यादा है, पावर ज़्यादा है, वो कौन कहलाता है, सुपीरियर कहलाता है। और जिसके पास में अथॉरिटी कम है, पावर कम है, वो क्या कहलाता है, सबऑर्डिनेट कहलाता है। तो हमें पता है सुपीरियर सबऑर्डिनेट को ऑर्डर्स देगा और सबऑर्डिनेट सुपीरियर के इंस्ट्रक्शंस फॉलो करेगा और उसे रिपोर्ट करेगा, सलाम साहब। तो ये रिपोर्टिंग रिलेशनशिप सेटअप करना, ये सब किसके अंदर आता है, Organising के अंदर। याद हो गया? सबसे पहले काम को आइडेंटिफाई करना और डिवाइड करना, सेकंड नंबर पर डिपार्टमेंट्स बनाना, थर्ड नंबर पर ड्यूटीज असाइन करना और लास्ट में अथॉरिटी सेट करना और रिपोर्टिंग रिलेशनशिप सेटअप करना कि कौन किससे ऑर्डर्स लेगा और कौन जाके किसको रिपोर्ट करेगा। वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहला है identification and division of work. Organising के प्रोसेस में जो सबसे पहला काम है वो है काम को आइडेंटिफाई करना और उस काम को डिवाइड कर देना प्लान के अकॉर्डिंग। फॉर एग्जांपल बैंक में जाते हो तो बैंक में हर बंदा अलग-अलग काम कर रहा होता है। एक से हम पैसा एक के पास में डिपॉजिट करवाते हैं, एक से हम पैसा विड्रॉ करवाते हैं, एक के पास में हम एफडी करवा रहे होते हैं, कि एक काउंटर होता है जहां पर हम इंश्योरेंस से रिलेटेड सारे काम करवा रहे होते हैं। तो इस तरह से काम क्या होता है, डिवाइडेड होता है। ऐसा करने से डुप्लीकेशन ऑफ वर्क नहीं होगा। ऐसा नहीं होगा कि क्लास में एक टीचर आया, आपको बीएसटी का चैप्टर फाइव पढ़ा के चले गया, दूसरा टीचर आ रहा है वो भी बीएसटी का चैप्टर फाइव पढ़ा के जा रहा है। डुप्लीकेशन ऑफ वर्क नहीं होगा और काम का बर्डन एक ही बंदे पर नहीं रहेगा। समझ में आ गया पहला पॉइंट।
सेकंड आता है डिपार्टमेंटलाइजेशन। अब हम लोगों ने काम को छोटे छोटे से स्मॉल स्मॉल मैनेजेबल एक्टिविटीज में डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब जो सेम तरह का काम है उसे हम एक ग्रुप में डाल देते हैं। फॉर एग्जांपल प्रोडक्शन से रिलेटेड जितना भी काम है, फर्नीचर की अगर हम बात कर रहे हैं तो प्रोडक्शन के अंदर आ जाएगा कि भाई वुड्स को कट करना है, उसके बाद में सोफा सेट का स्ट्रक्चर तैयार करना है, स्ट्रक्चर तैयार हो गया, उसके ऊपर कवर लगेगी, गद्दी वगैरह लगेगी, उसके ऊपर पॉलिश होगी। ये सारा काम किससे रिलेटेड है? प्रोडक्शन से रिलेटेड है। तो प्रोडक्शन से रिलेटेड जितनी भी एक्टिविटीज है वो एक डिपार्टमेंट में गई, यानी कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट। सेल्स से रिलेटेड जितना भी काम है, चाहे वो ऑफलाइन सेल हो ऑनलाइन सेल हो, वो गया सेल्स डिपार्टमेंट के अंदर। मार्केटिंग कैसे भी करानी है, चाहे आप सोशल मीडिया पर एडवर्टाइजमेंट करो, होर्डिंग्स लगाओ, टीवी में ऐड दो, न्यूज़पेपर में ऐड दो, वो सब गया मार्केटिंग डिपार्टमेंट के अंदर। तो जो सिमिलर नेचर की जॉब्स है उन्हें एक डिपार्टमेंट के अंदर डाल देना, इसी को बोला जाता है डिपार्टमेंटलाइजेशन। अब ये जो डिपार्टमेंटलाइजेशन है वो बेसिकली हम दो तरीकों से कर सकते हैं। एक होता है फंक्शनल डिपार्टमेंटेशन और दूसरा होता है डिविजनल डिपार्टमेंटेशन। फंक्शनल का मैंने आपको एग्जांपल दे दिया, जैसे अलग-अलग फंक्शंस होते हैं, यानी कि अलग-अलग काम होते हैं। जब हम डिपार्टमेंट्स बना रहे हैं काम के बेसिस पर, जैसे सेल्स से रिलेटेड सारा काम एक डिपार्टमेंट में गया जो कि है सेल्स डिपार्टमेंट, या फिर प्रोडक्शन से रिलेटेड सारा काम गया हमारा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के अंदर। तो जब हम काम के बेसिस पर डिपार्टमेंट बनाते हैं, सेल्स एक काम है, प्रोडक्शन काम है, परचेज काम है, मार्केटिंग काम है, that is known as functional departmentation. यहाँ पर jobs related to common functions, यानी कि जो सेम तरह के काम हैं वो एक डिपार्टमेंट में जाते हैं। जैसे सारा का सारा काम प्रोडक्शन फंक्शन से रिलेटेड कौन से डिपार्टमेंट में जाएगा? प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के अंदर। लेकिन एक होता है डिविजनल डिपार्टमेंटेशन, जब एक ऑर्गेनाइजेशन, एक जो कंपनी है वो बहुत सारे प्रोडक्ट्स में डील कर रही है। फॉर एग्जाम्पल एक कंपनी है जो मेडिसिन्स में भी डील कर रही है, ठीक है, और ये जो है ये टेक्सटाइल्स में भी डील कर रही है, यानी कि कपड़ों में भी डील कर रही है, ये ग्रॉसरी में भी डील कर रही है, और ये कॉस्मेटिक्स मतलब मेकअप का जो सामान है उसमें भी डील कर रही है। तो यहाँ पर हम डिपार्टमेंट्स काम के बेसिस पर नहीं बनाते, यहाँ पर हम डिपार्टमेंट्स बनाते हैं प्रोडक्ट के बेसिस पर। फॉर एग्जाम्पल कॉस्मेटिक्स से रिलेटेड जितना भी काम है वो एक डिपार्टमेंट में गया, कॉस्मेटिक्स का डिपार्टमेंट अलग है, मेडिसिन का डिपार्टमेंट अलग है, टेक्सटाइल्स का डिपार्टमेंट अलग है, ग्रॉसरी का डिपार्टमेंट अलग है। तो जितना भी कॉस्मेटिक्स से रिलेटेड काम है, चाहे कॉस्मेटिक्स का परचेज हो, चाहे प्रोडक्शन हो, चाहे सेल्स हो, चाहे मार्केटिंग हो, वो सब एक डिपार्टमेंट में गया, कॉस्मेटिक्स डिपार्टमेंट में। इसे बोला जाता है डिविजनल डिपार्टमेंटेशन। इसे हम आगे कल और डिटेल में पढ़ेंगे। Under this method, jobs related to one product are grouped under one department. For example, अगर एक ऑर्गेनाइजेशन कॉस्मेटिक, ग्रॉसरी, मेडिसिन और टेक्सटाइल सब में डील कर रहा है, तो कॉस्मेटिक से रिलेटेड जितने भी काम होंगे, चाहे प्रोडक्शन हो, परचेज हो, सेल हो, वो सब किस में जाएगा? कॉस्मेटिक डिपार्टमेंट में। चमका यहाँ तक?
थर्ड स्टेप आता है असाइनमेंट ऑफ ड्यूटीज। हम लोगों ने काम को आइडेंटिफाई कर लिया, हम लोगों ने काम को डिवाइड भी कर दिया कि ये इको पढ़ाने का काम है, ये बीएसटी पढ़ाने का काम है, ये हमारा अकाउंट्स पढ़ाने का काम है। हम लोगों ने डिपार्टमेंट्स भी बना लिए। अब उन डिपार्टमेंट्स के अंदर जो एम्प्लॉयज़ हैं, हम उन एम्प्लॉयज़ को काम असाइन करेंगे, हम उन्हें बताएंगे कि उन्हें क्या काम करना है और हम काम कैसे देते हैं। उन बंदों की स्किल्स, क्वालिफिकेशंस और एक्सपीरियंस के बेसिस पर हम उन्हें काम देते हैं। और काम देते टाइम पर हमें देखना उस बंदे की एबिलिटी क्या है, वो उस काम को कर भी सकता है ना। और इसके लिए एम्प्लॉयज़ को एक डॉक्यूमेंट दिया जाता है जिस डॉक्यूमेंट का नाम होता है जॉब डिस्क्रिप्शन। जॉब डिस्क्रिप्शन के अंदर क्लियरली गिवन होता है कि बंदे को क्या जॉब परफॉर्म करनी है, यानी कि उसे क्या-क्या काम करने हैं और बंदे की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। वही लिखा है एम्प्लॉयज़ को जब हम ड्यूटीज असाइन कर रहे हैं तो उन्हें एक डॉक्यूमेंट देते हैं जिसका नाम है job description. This document defines the contents and responsibilities related to the job. Last function आता है establishing authority and reporting relationship. Fourth step के अंदर इंडिविजुअल्स को अगर हम लोगों ने रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है, यानी कि काम असाइन करा है, तो काम के अकॉर्डिंग हम उन्हें अथॉरिटी भी देते हैं, यानी कि पावर भी देते हैं कि वो अपने लेवल पर डिसीजंस ले सके। इस पावर को हम क्या कहते हैं? अथॉरिटी। अब जिसके पास में ये पावर ज़्यादा है वो पर्सन क्या कहलाता है? सुपीरियर कहलाता है। जिसके पास में ये पावर कम है वो क्या कहलाता है? सबॉर्डिनेट कहलाता है। तो रिपोर्टिंग रिलेशनशिप्स का पता चल जाता है कि कौन किसको ऑर्डर्स देगा और कौन जाके किसको रिपोर्ट करेगा। जो इंडिविजुअल जिसकी अथॉरिटी ज़्यादा है वो कौन है? सुपीरियर। वो इंडिविजुअल जिसकी अथॉरिटी कम है वो कौन है? सबॉर्डिनेट। हर इंडिविजुअल को पता होता है कि वो उसे किससे ऑर्डर्स लेने हैं और वो किसके टूवर्ड्स अकाउंटेबल है। अकाउंटेबल मतलब वो किसके टूवर्ड्स जिम्मेदार है। ये जो नीचे वाले हैं ये ऊपर वाले के टूवर्ड्स जवाबदेही है ना, ऊपर वाले के टूवर्ड्स आंसरेबल है। अगर काम नहीं होगा तो इन्हें ऊपर वाले को जवाब देना पड़ेगा। तो इस तरह से ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक हायरार्की क्रिएट हो जाती है और सारे डिपार्टमेंट्स में एक प्रॉपर कोऑर्डिनेशन रहता है। समझ में आ गया अच्छे से? आगे देखो, अब हम बात करते हैं Importance of Organising. इंपॉर्टेंस भी बोल सकते हो या फिर आप सिग्निफिकेंस भी बोल सकते हो। एक बार शॉर्ट में डिस्कस करते हैं then detail में। यहाँ पर कहीं ना कहीं हमें स्पेशलाइजेशन के फायदे मिलेंगे। अगर मान लो एक स्कूल के अंदर मैं पिछले आठ साल से इको और बीएसटी पढ़ा रही हूँ तो मैं उस काम में स्पेशलाइज्ड हो जाऊंगी। मैं उस काम को ऐसा करूंगी कि कोई दूसरा उस ऑर्गेनाइजेशन में मेरी तरह उस काम को नहीं कर सकता। उसको काम को करने में मेरे एफर्ट्स भी कम लगेंगे और रिजल्ट भी ज़्यादा अच्छा आएगा। स्पेशलाइजेशन के फायदे मिलेंगे ऑर्गेनाइजेशन को। वर्किंग रिलेशनशिप्स का पता है कि किसे किससे ऑर्डर्स लेने हैं, कौन जाके किसको रिपोर्ट करेगा। सारे रिसोर्सेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन होता है। अगर एनवायरनमेंट में कोई चेंज आ रहा है तो हम बिजनेस के अंदर चेंजेस लेकर आ सकते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन इफेक्टिव होगा, यानी कि मैनेजमेंट का काम करने का तरीका बहुत आसान हो जाएगा, सारा काम सिस्टमेटिकली मक्खन तरीके से होगा, लोगों का डेवलपमेंट होगा, एम्प्लॉयज़ का डेवलपमेंट होगा और ऑर्गेनाइजेशन ग्रो करता है और एक्सपैंड करता है। कैसे करता है? देखो, पहला है बेनिफिट्स ऑफ स्पेशलाइजेशन। अब मान लो एक फैक्ट्री है, वहां पर एक बंदे का काम है लकड़ियां काटना, वो पिछले पाँच साल से लकड़ियां काट रहा है, तो वो उस काम में स्पेशलाइज्ड हो जाएगा। वो उस काम को ऐसे करेगा कि उसका खुद का टाइम भी कम लग रहा है, उसका एफर्ट भी कम लग रहा है और कहीं ना कहीं कोई वेस्टेज भी नहीं होगा। और अगर वेस्टेज नहीं होगा तो ऑब्वियस सी बात है कॉस्ट भी कम से कम आएगी। तो स्पेशलाइजेशन के फायदे मिल रहे हैं ना। तो वही है, यहाँ पर डिवीजन ऑफ वर्क होता है, डिवीजन ऑफ वर्क होता है तो वर्कलोड तो कम होता ही है, एम्प्लॉयज़ की प्रोडक्टिविटी बढ़ती है क्योंकि वो बंदा रेगुलर बेसिस पर सेम काम कर रहा है। रिपीटेटिवली अगर वो सेम काम करता जाएगा तो उसका खुद का एक्सपीरियंस इंक्रीज हो रहा है और कहीं ना कहीं स्पेशलाइजेशन देखने को मिलेगा। मैं अगर पिछले दस साल से इको बीएसटी पढ़ा रही हूँ तो मैं इको बीएसटी में एक्सपर्ट हो जाऊंगी, पढ़ाने में मेरा एफर्ट कम लगेगा, सारा कंटेंट मेरे पास में रेडी रहेगा, एफर्ट कम लग रहा है, टाइम कम लग रहा है और मुझे पूरी किताब याद हो गई, तो बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे ऑर्गेनाइजेशन को। तो पहला है स्पेशलाइजेशन के फायदे मिल जाते हैं। सेकेंड है क्लैरिटी इन वर्किंग रिलेशनशिप। अब यहाँ पर क्लियरली पता है कि भाई ये सुपीरियर है, एक बार पेन चेंज करते हैं, ये सुपीरियर है, फिर इसके सबॉर्डिनेट्स ये हैं, उसके बाद में इनके सबॉर्डिनेट्स ये हैं। तो इस तरह से क्लियरली हमें पता है, लाइन ऑफ कम्युनिकेशन का पता है कि ये इन्हें ऑर्डर्स देंगे, ये किसको ऑर्डर्स देंगे, ये इन्हें ऑर्डर्स देंगे। तो हर किसी को पता है कि हमें किससे ऑर्डर्स लेने हैं, हमें किसको रिपोर्ट करना है। तो कोई ट्रांसफर, कोई मतलब कंफ्यूजन नहीं है। इंस्ट्रक्शंस पास करने हैं, ये इसे इंस्ट्रक्शन देगा, ये इसे इंस्ट्रक्शंस देगा, तो किसी तरह का कोई कंफ्यूजन नहीं है। एक प्रॉपर हायरार्की फॉलो होती है, हम आराम से रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स कर सकते हैं, जिम्मेदारी बता सकते हैं किस पर्सन की क्या जिम्मेदारी है उसकी अथॉरिटी के अकॉर्डिंग। अगर इसके पास में सबसे ज़्यादा अथॉरिटी है, सबसे ज़्यादा पावर है, तो इसके पास में रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बहुत ज़्यादा होगी। अगर इनके पास में सबसे कम अथॉरिटी है, यानी कि सबसे कम पावर है, तो इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी सबसे कम होगी। तो वही वर्किंग रिलेशनशिप्स का पता चलता है कि हमें किससे ऑर्डर्स लेने हैं और किसको रिपोर्ट करना है। थर्ड है optimum utilization of resources. Organising function ये मेक श्योर करके रखता है कि सारे के सारे मटीरियल, यानी कि हमारी जो मशीनरी वगैरह है, यानी कि फिजिकल रिसोर्सेज, फाइनेंशियल रिसोर्सेज, पैसा, ह्यूमन रिसोर्सेज, एम्प्लॉयज, सबका प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो। क्लियरली पता है किस पर्सन को क्या काम करना है, तो कोई डुप्लीकेशन ऑफ वर्क नहीं होगा। यानी कि ऐसा नहीं है जैसे मैंने आपको पहले भी एग्जाम्पल बताया था, एक बंदा जाके रॉ मटेरियल ले आया और दूसरा बंदा भी जाके सेम रॉ मटेरियल ले आया, ये तो डुप्लीकेशन ऑफ वर्क हो रहा है ना। ऐसा कोई डुप्लीकेशन ऑफ वर्क नहीं होगा, रिसोर्सेज का वेस्टेज नहीं होगा, एफर्ट्स का वेस्टेज नहीं होगा। हर रिसोर्सेज का क्या हो रहा है, प्रॉपर एफिशिएंट ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन।
अगला है अडेप्शन टू चेंज। देखो अगर एनवायरनमेंट में कोई चेंज आता है तो डेफिनेटली हमें बिजनेस के अंदर चेंजेस लेकर आने पड़ेंगे। अगर हम चेंजेस नहीं लेकर आते तो बिजनेस हमारा सर्वाइव नहीं कर सकता। फॉर एग्जाम्पल कोविड आया, सारी चीज़ें ऑनलाइन हुई, तभी आप आज ऑनलाइन पढ़ रहे हो ना, उससे पहले तो यूट्यूब पर एजुकेशन कोई नहीं लेता था। तो वही अगर एनवायरनमेंट में कोई चेंज आ रहा है तो हमें भी अपने बिजनेस के अंदर चेंजेस लेकर आने पड़ेंगे। तो अगर Organising फंक्शन है तो एनवायरनमेंट में चेंजेस आ रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग बिजनेस में चेंजेस लेकर आना आसान हो जाता है। कैसे हो जाता है? देखो यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम अलग-अलग डिपार्टमेंट्स बना देते हैं। अलग-अलग डिपार्टमेंट्स बना दिए। मैंने कहा ये है हमारा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, यहाँ पर सिर्फ प्रोडक्शन होगा। ये है हमारा परचेज डिपार्टमेंट, रॉ मटेरियल खरीदने से रिलेटेड। ये है हमारा मार्केटिंग डिपार्टमेंट, मार्केटिंग मतलब अपने प्रोडक्ट का प्रमोशन वगैरह हो गया। ये है हमारा सेल्स डिपार्टमेंट। अब मान लो मार्केटिंग के अंदर चेंज हो गया, पहले तो जो मार्केटिंग होती थी वो टीवी में होती थी, न्यूज़पेपर के थ्रू होती थी, होर्डिंग लगवा देते थे। अब आजकल तो मार्केटिंग के लिए सोशल वेबसाइट्स या फिर सोशल नेटवर्किंग साइट्स का ज़माना है। Instagram पे लोग प्रमोशन कर रहे हैं, यूट्यूब पे प्रमोशन कर रहे हैं। तो मार्केटिंग के अंदर हमें चेंज करना है क्योंकि एनवायरनमेंट में कोई चेंज आ रहा है, तो हम आराम से इस डिपार्टमेंट में चेंजेस लेकर आ सकते हैं without disturbing the other departments. Other departments को तो हम हाथ भी नहीं लगा रहे, मार्केटिंग में चेंज आया है, मार्केटिंग के अंदर चेंज लेकर आएंगे और मार्केटिंग वाले सारे एम्प्लॉयज को कम्युनिकेट कर देंगे मार्केटिंग वाले के हेड को बताकर। तो हम आराम से एक डिपार्टमेंट में चेंजेस लेकर आ सकते हैं without disturbing the other departments. तो चेंजेस यहाँ पर लेकर आना बहुत आसान है। वही लिखा है whenever the changes take place in the business environment, तो Organising फंक्शन की हेल्प से हम हमारे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर चेंजेस लेकर आ सकते हैं, क्योंकि Organising फंक्शन के अंदर हम बहुत सारे डिपार्टमेंट्स बनाते हैं और एक तरह का काम एक डिपार्टमेंट में जाता है, सेम तरह का काम एक डिपार्टमेंट में जाता है। So changes can be easily adopted only in that area which may be affected by these changes, and changes can be easily communicated to the whole organization through departments. वही लिखा है, हम उसी एरिया उसी डिपार्टमेंट में चेंजेस करेंगे जिस डिपार्टमेंट में चेंजेस आ रहे हैं, दूसरे डिपार्टमेंट हमारे अफेक्ट नहीं होंगे। चेंजेस लेकर आ सकते हैं। फिफ्थ है इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि बिजनेस को चलाना, मैनेज करना बहुत आसान हो जाता है। क्लियरली पता है किसे कौन सी जॉब करनी है परफॉर्म, जॉब डिस्क्रिप्शन का पता है, जॉब डिस्क्रिप्शन डॉक्यूमेंट भी दे दिया था, पता है किस पर्सन को मुझे क्या काम करना है, मेरी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। रिपोर्टिंग रिलेशनशिप्स का भी पता है, क्लैरिटी है वर्किंग रिलेशनशिप की कि भाई मेरा सुपीरियर कौन है, मुझे किससे ऑर्डर्स लेने हैं, मुझे किसको जाके रिपोर्ट करना है, सलाम सर। तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, डुप्लीकेशन ऑफ वर्क नहीं होगा कि एक ही काम दो बंदों ने दो बार कर दिया, ऐसा कुछ नहीं होगा। तो कहीं ना कहीं मैनेजर्स के लिए आसान हो जाता है ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज करना, उनके लिए मैनेजमेंट ईजी हो जाता है।
इफेक्टिवनेस देखने को मिलेगी, यानी कि जो काम है वो टाइम पर कंप्लीट भी होगा। एफिशिएंसी भी देखने को मिलेगी कि काम ऐसे होगा कि काम को करने की कॉस्ट कम से कम आ रही है, रिसोर्सेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो रहा है, कोई वेस्टेज नहीं हो रहा, तो वही है इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन होगा। सिक्स्थ है डेवलपमेंट ऑफ पर्सनल। देखो डेवलपमेंट ऑफ पर्सनल का मतलब है Organising के अंदर एक काम होता है जिसे बोला जाता है डेलीगेशन। ये आप आगे चलकर इसी चैप्टर में लास्ट में पढ़ोगे। देखो डेलीगेशन का मतलब क्या है, मैंने कहा ये मैनेजर है, अब मैनेजर है तो मैनेजर तो कौन है, सुपीरियर है। मैनेजर ने अपना कुछ काम अपने सबॉर्डिनेट को दे दिया, जो इसके अंडर है उसे दे दिया, कुछ काम अपने सबॉर्डिनेट को दे दिया, काम भी दिया है यानी कि रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दी है और रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में अथॉरिटी भी दी है ताकि बंदा अपने लेवल पर डिसीजंस ले सके। तो यहाँ पर क्या होगा, कहीं ना कहीं मैनेजर का वर्कलोड कम हो गया। ये जो मैनेजर अपना काम, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने इमीडिएट सबॉर्डिनेट को देता है ना, इसी को बोला जाता है डेलीगेशन। तो मैनेजर का जो वर्कलोड है वो वर्कलोड क्या होगा, कम हो जाएगा। अब अगर मैनेजर का वर्कलोड कम हो चुका है तो वो अपने ऑर्गेनाइजेशन के ग्रोथ के बारे में सोच सकता है, इंपॉर्टेंट डिसीजंस, प्लान्स, पॉलिसीज बना सकता है, नए किसी प्रोडक्ट को बनाने के नए प्रोडक्ट को बनाने के अलग-अलग तरीके होते हैं, वो नए तरीकों को आइडेंटिफाई कर सकता है, कुछ इनोवेटिव सोच सकता है। तो मैनेजर्स का भी डेवलपमेंट हो रहा है। और अगर सबॉर्डिनेट्स को काम करने को मिल रहा है तो एक तो सबॉर्डिनेट्स को लगेगा यार हमें कुछ समझा है तभी तो हमें काम दिया है, उनके मन में ये चीज़ भी आएगी कि यार शायद हम इस काम के काबिल हैं। और अगर सबॉर्डिनेट्स मैनेजर वाला काम कर रहे हैं तो उनकी ट्रेनिंग हो रही है, आगे चलकर ये सबॉर्डिनेट्स और ज़्यादा अच्छे मैनेजर्स बन सकते हैं, फ्यूचर में इनका प्रमोशन होगा। तो ये कहीं ना कहीं अपना पूरा फुल पोटेंशियल यूज़ कर रहे हैं, इनोवेटिव आइडियाज़ लेकर आ रहे हैं। तो पर्सनल का डेवलपमेंट हो रहा है, मैनेजर का भी डेवलपमेंट हो रहा है, सबॉर्डिनेट्स एम्प्लॉयज़ का भी डेवलपमेंट हो रहा है। वही लिखा है delegation of authority is an important part of organising. Effective delegation allows the manager to reduce their workload. Manager का वर्कलोड कम होगा क्योंकि वो रूटीन काम किसको दे रहा है, अपने सबॉर्डिनेट्स को, तो उसका वर्कलोड तो कम होगा, तो मैनेजर जो है वो कहीं ना कहीं नए मेथड्स के बारे में सोच पाएगा, नए तरीकों के बारे में सोच पाएगा, उसे टाइम मिलेगा कि वो ग्रोथ के लिए कुछ नए एरियाज को एक्सप्लोर कर सकता है कि यार इस प्रपोजल में पैसा लगा देते हैं, वो ग्रो करने के बारे में सोचेगा, वो कुछ इनोवेशन, कुछ नया करने के बारे में सोचेगा। और जब सबॉर्डिनेट्स को काम मिलता है तो कहीं ना कहीं उनके सामने चैलेंजेस आते हैं, वो उन चैलेंजेस के साथ में डील करते हैं, वो अपने पूरे फुल पोटेंशियल को यूज़ करते हैं, इनोवेटिवली सोच ले, सोचते हैं, तो उनका भी कहीं ना कहीं डेवलपमेंट हो रहा है। और लास्ट पॉइंट आता है एक्सपेंशन एंड ग्रोथ। ऑब्वियसली बात है सारे रिसोर्सेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो रहा है, सारे रिसोर्सेज मतलब physical resources, financial resources, human resources, सबका प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो रहा है। हम लोगों ने पढ़ा था एक पॉइंट। डिवीजन ऑफ वर्क हो रहा है, डिवीजन ऑफ वर्क से हमें किसके फायदे मिलते हैं, इससे हमें मिलते हैं स्पेशलाइजेशन के फ़ायदे। और स्पेशलाइजेशन के फ़ायदे क्या हैं? काम को करने की कॉस्ट कम आएगी, टाइम कम लगेगा, एफर्ट कम लगेगा, ज़्यादा अच्छे हमें रिजल्ट्स मिलेंगे, तो ऑर्गेनाइजेशन ग्रो करेगा, ऑर्गेनाइजेशन डाइवर्सिफाई कर सकता है। मान लो वो टेक्सटाइल्स में डील कर रहा है, कपड़ों में, ग्रॉसरी में भी डील कर रहा है, कॉस्मेटिक्स में भी डील कर रहा है, मेडिसिन में भी डील कर रहा है, वो एक नया डिपार्टमेंट और लेकर आ सकता है। फॉर एग्जाम्पल वो फुटवियर का डिपार्टमेंट लेकर आ जाए without disturbing the other departments. तो कहीं ना कहीं ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ होती है, ऑर्गेनाइजेशन एक्सपेंड करता है, अपनी एक्टिविटीज को डाइवर्सिफाई करता है, कुछ ना कुछ वो नया लेकर आता है विदाउट डिस्टर्बिंग अदर डिपार्टमेंट्स। वो एक नया डिपार्टमेंट खोल सकता है, तो ऑर्गेनाइजेशन क्या करेगा? ग्रो करेगा। तो आज के लिए इतना बहुत है। अब कल की क्लास के अंदर हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं? कल की क्लास के अंदर हम लोग ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर कंप्लीट करेंगे, जिसके अंदर हम फंक्शनल स्ट्रक्चर और डिविजनल स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, साथ में फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन और इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन भी हम कंप्लीट करेंगे। यहाँ तक का अच्छे से पढ़ के रखना है। आपको मैं छोटा सा काम दे रही हूँ कि ये जो हम लोगों ने प्रोसेस पढ़ा था ना, प्रोसेस के अंदर हमारे पास में चार स्टेप्स है, ये चारों स्टेप्स आप मुझे कमेंट्स के अंदर लिखोगे और इंपॉर्टेंस के सेवन पॉइंट्स है, ये सेवन पॉइंट्स आपको मुझे कमेंट्स के अंदर लिखने हैं। So I will see you tomorrow, lots of love, bye bye.